मतलब सैलरी कितनी मिलती है?
सैलरी बेसिक तो ज़्यादा नहीं, लेकिन सब मिल सब कुल मिला के डीए वगैरह मिला के तीस के लगभग पहुंच जाती है।
हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का एक बार फिर से आपके ही अपने चैनल पर स्वागत है। और दोस्तों आज हमारे साथ खास मेहमान हैं सचिन बघेल, जो कि 2018 में Group D के जो Group D की पोस्ट पर सेलेक्टेड हुए थे और जो कि Pointsman की पोस्ट पर कार्यरत हैं। तो दोस्तों उन्हीं से जानेंगे कैसा उनका सफ़र रहा, उन्होंने कैसे तैयारी की और उन्होंने इस जॉब को कैसे हासिल किया, और जानेंगे कि आने वाले जो कैंडिडेट हैं वो कैसे तैयारी करें। अभी जो Group D का सभी का जो फिजिकल होने वाला है तो उनसे ये भी जानेंगे कि फिजिकल की क्या रणनीति होनी चाहिए। तो चलिए अब उनका स्वागत करते हैं। सर आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पर। तो सर सबसे पहले आप अपना परिचय दीजिए।
जी, मेरा नाम सचिन बघेल है, मैं ग्वालियर में से रहने वाला हूँ और मैंने अपनी प्राथमिक शिक्षा बारहवीं तक की पढ़ाई गवर्नमेंट स्कूल से पूरी की।
जी। जी। हाँ।
उसके बाद ग्रेजुएशन में बीएससी की और उसके बाद मैंने काफ़ी भर्तियाँ देखी, इस आर्मी की भी, एमपी पुलिस की देखी, जिसमें मैंने सेवेंटी टू मार्क्स थे और मैंने फिजिकल भी कर दिया था उसका, और मैं उसमें फाइनल मेरिट में सिलेक्ट नहीं हो पाया था दो हज़ार सत्रह की में।
जी। हाँ। जी। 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 जी।
उसके बाद मैंने Group D की भर्ती आई दो हज़ार अठारह में, उसका फॉर्म अप्लाई किया।
जी।
उसके बाद मैंने उसका एग्ज़ाम दिया, तो एग्ज़ाम में मैं उस सिलेक्ट हो गया फिजिकल के लिए।
जी। हाँ हाँ।
और उसके बाद पीटी के बारे में मैं इसके बताता हूँ आपको सर।
जी। जी।
तो इसमें पीटी में होता है एक किलोमीटर रनिंग चार मिनट पंद्रह सेकंड, और वेट रख कर दौड़ना होता है पैंतीस किलो दो मिनट में, वो भी आराम से हो जाता है।
हाँ। जी। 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 हाँ।
और फिजिकल में इनकी तैयारी करेंगे थोड़ा बहुत, ज़्यादा कठिन नहीं, बहुत आसा, आसानी से हो जाती है इसकी फिजिकल की तैयारी।
हाँ। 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 सर अब मैं ये जानना चाहूँगा कि सर अभी जो नए नए बच्चे तैयारी कर रहे हैं, मैंने देखा ग्राउंड पे जाता हूँ तो सर वो वन किलोमीटर की टाइमिंग चार पंद्रह में नहीं ला पा रहे हैं। दोस्तों वो ऐसा क्या करें, अब समय मात्र पंद्रह दिन या दस दिन, अब लगभग दस दिन ही बचे हैं, तो कुछ ऐसा बताइए कि उनकी दौड़ निकल जाए।
वो तैयारी अपनी जैसे एक किलोमीटर की दौड़ है, उसमें दो किलोमीटर लगाएं एक टाइम तो आराम से हो जाएगी उनको, कोई ज़्यादा तो कठिन नहीं है दौड़ इसकी।
जी। जी जी। और सर उसमें वज़न उठाने में कोई टेक्निक है किस?
वजन वजन उठाने में कोई टेक्निक नहीं, और आप आराम से वजन को सिर पर रख या कंधे पर रख कर आपका टाइम जब स्टार्ट हो जाए होता है, जब आप वजन रख लेते हैं उसके बाद हो जाते हैं, सभी लोग वजन रख के आराम से दौड़ सकते हैं, कोई नोट नोट क्वालिफाई नहीं होता है वेट में।
जी। अच्छा। जी जी जी। अ, सर अगर आपका जो सिलेक्शन हुआ था सर, आपकी जो पोस्ट मिली है, मतलब सर आपको उसमें क्या काम करना रहता है?
पोस्ट हमारे Pointsman इसमें नम मार्क्स के हिसाब से पोस्ट मिलती है। जैसे डिपार्टमेंट है, ये मेरा ऑपरेटिंग डिपार्टमेंट है, असिस्टेंट Pointsman के पद पर मैं कार्यरत हूँ।
जी जी। हाँ।
इसके वर्किंग के बारे में जैसे और राइट मिलाना रहता है, गाड़ी को वॉच करना, इसमें यही काम रहता है।
हाँ। हाँ हाँ।
कोई ज़्यादा आठ घंटे की ड्यूटी रहती है हमारी तीन शिफ्टों में।
जी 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 जी। जी मतलब सर ट्रेन आएगी तो अपन को क्या सिग्नल दिखाना पड़ेगा?
हाँ, हाथ हाथ सिग्नल दिखाना पड़ता है, जैसे गाड़ी सही ठीक है तो ग्रीन फ्लैग और कुछ खतरा दिखता है तो रेड, यही यही वर्किंग रहती है।
अच्छा अच्छा। अच्छा। जी जी जी। जी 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 जी। सर जो ट्रेन के जो पीछे डब्बे में रहता है आखिरी में वो टॉर्च दिखाता है, वो अलग अलग पोस्ट होती है?
हाँ, वो गुड्स गार्ड की रहती है, उन्हीं को वो गुड्स गार्ड का उनका अलग रहता है।
अच्छा। अच्छा अच्छा अच्छा। अब सर ये जानना चाहूँगा सर, अभी जो बच्चे आगे Group D की लगभग 2023 में शायद फिर से वैकेंसी आ सकती है कि नहीं?
हाँ, दो हज़ार Group D की वैकेंसी आती रहती हैं, को खाली फिर दो हज़ार तेईस में फिर आ जाएँगी दो।
अच्छा अच्छा। हाँ तो सर जो दो जो नए कैंडिडेट अभी निकलने वाले हैं वो दो हज़ार मतलब तेईस में उसकी अभी से प्रैक्टिस चालू करें तो उनकी क्या रणनीति रहनी चाहिए, किन किन सब्जेक्ट को उन्हें पढ़ना चाहिए?
इसमें Group D का सिलेबस है मैथ, रीजनिंग, जीके, साइंस।
जी।
इसमें पचपन नंबर का मैथ रीजनिंग है और पैंतालीस नंबर की जीके साइंस है।
हाँ।
साइंस ठीक आती है, इसमें मैथ रीजनिंग भी ठीक है और मैथ रीजनिंग और साइंस अच्छी है, उनका हो जाता है इसमें।
जी। जी जी। अब सर अभी नए नए विद्यार्थी तैयारी करना चालू कर रहे हैं तो सर उन्हें ये दिक्कत रहती है कि बोलते हैं कि सर मेरा वीक मैथ बहुत वीक है, तो सर मैं क्या करूँ कि मैथ मेरा ठीक हो जाए?
मैथ वीक है तो मैथ की कोचिंग लें या ऑफलाइन, आज के टाइम में तो ऑनलाइन भी ऑनलाइन भी ले सकते हैं और उसकी प्रैक्टिस करें ज़्यादा से ज़्यादा, और इसे जितनी प्रैक्टिस मैथ की होगी उतना ही ठीक रहेगा।
जी। जी जी। जी जी। जी जी। तो सर बहुत से बंदे बोलते हैं सर मेरा मैथ इतना वीक है कि मैं तैयारी में मन नहीं लगता सर, इसका क्या कारण है?
तो मैथ तो उनको पढ़ना ही होगा, स्टार्टिंग से पढ़ें, सब चैप्टर बाय चैप्टर, उनको टाइम लगेगा कम छः महीने आठ महीने में अच्छे से पहले बेस को तैयार करें, उसके बाद आगे।
मतलब जी जी जी। हाँ। जी जी जी। हाँ। जी जी सर, मतलब सर वो मतलब ये है कि मैथ अगर पढ़ना है तो बेसिक से मतलब प्रैक्टिस तो करनी पड़ेगी।
हाँ, बेसिक से पढ़ना होगा। अगर वीक है, अगर अच्छा है तो आप प्रैक्टिस सेट लगा सकते हैं, और मैथ वीक है तो उसको आप स्टार्टिंग से ही बेस से पढ़ें, उसके बाद प्रैक्टिस सेट की जितनी प्रैक्टिस हो सके उतनी ज़्यादा करें।
अच्छा। जी जी। जी जी सर, मतलब आपके according sir offline coaching best रहती है कि ऑनलाइन नए विद्यार्थियों के लिए जो बेसिक से सीखना चाहते हैं?
नए विद्यार्थी उनके लिए ऑफलाइन ही बेस्ट है, अगर ऑनलाइन भी ठीक है, अगर सुविधा नहीं है, अगर ग्रामीण क्षेत्र से उनके लिए ऑनलाइन भी अच्छा है, क्योंकि घर पे बैठे सुविधा मिल रही है तो बहुत अच्छी बात है।
जी। जी।
और ऑनलाइन में अगर नोट्स बना के पढ़ते हैं तो तैयारी अच्छे से होगी ऑफलाइन की तरह।
हाँ। जी जी। अगर अगर सर आपके नज़दीक अगर ऑफलाइन क्लास है तो आपको ज़रूर ज्वाइन करना चाहिए।
और हाँ, और प्यार पहली बार कोई तैयारी कर रहा है उसको एक बार ऑफलाइन कोचिंग ज़रूर ज्वाइन करना चाहिए।
अच्छा अच्छा। जी जी सर, मतलब सर रीजनिंग के लिए क्या रणनीति रहनी चाहिए पढ़ने के लिए?
रीजनिंग के लिए तो सर प्रैक्टिस करें, रीजनिंग तो सभी का हो ही जाता है, ज़्यादा कठिन नहीं आता रीजनिंग।
अच्छा अच्छा। अच्छा अच्छा। अच्छा अच्छा।
Group D में फिर भी आता है, जितनी पिछले प्रैक्टिस सेट लगाएँ उससे आ जाती है रीजनिंग।
जी। हाँ हाँ। जी जी। अगर अब जो कैंडिडेट 2023 में Group D की तैयारी करना चाहते हैं तो सर का मानना है कि आप जो जो प्रीवियस ईयर में जितने पेपर हुए हैं Group D के, आप पूरे लगाइए मैथ्स के और रीजनिंग के। सर Group D में सर जो साइंस है लगभग बीस बीस से पच्चीस नंबर की आती है।
हाँ, पच्चीस नंबर की साइंस आती है, साइंस अच्छी रहती है, उसमें न्यूमेरिकल्स वगैरह भी पहले तो अब साइंस थोड़ा टफ देने लगे, उसकी प्रैक्टिस अच्छी होना चाहिए साइंस की भी।
तो सर जी जी जी। मतलब सर साइंस के लिए सर कौन सी बुक्स बेस्ट रहेगी बच्चों के लिए?
साइंस के लिए काफ़ी बुक्स हैं, तो बुक के बारे में कौन सी भी ले सकते हो जो जो उचित लगे।
जी। अच्छा अच्छा।
एन सी I T पढ़ें तो और अच्छी बात है।
एन सी आर मतलब नाइन्थ और टेंथ की?
हाँ, नाइन्थ टेंथ की एन सी I T क्यों जो अभी इस बार पेपर हुए उसमें थोड़ा टफ साइंस आया था, इसके लिए एन सी I T पढ़ा, उसमें से ज़्यादा आया था।
हाँ हाँ। जी जी जी। और सर जीके के लिए, जनरल नॉलेज के लिए क्या?
जनरल नॉलेज के लिए तो करेंट अफेयर्स का कोई रुकमणी का तमाम बुक आती हैं, करंट का ज़्यादा आता है इसमें सात आठ नंबर।
अच्छा।
उसके बाद स्टैटिक जीके के लिए कोई भी बुक पढ़ सकते हैं, जैसे कि लूसेंट।
जी। हाँ हाँ। और सर अब मैं ये जानना चाहूँगा कि सर जो Group D में जो मेडिकल की प्रोसेस रहती है सर, वो प्रोसेस कैसी रहती है? ज़्यादा हार्ड रहती है, बच्चों को वो डर रहता है, पता नहीं क्या क्या चेक होता है सर, ये नॉर्मल है कि थोड़ा हार्ड है?
मेडिकल का प्रोसेस ज़्यादा नॉर्मल भी नहीं, हार्ड हार्ड भी नहीं है। मेडिकल स्टैंड आई अच्छे से होना चाहिए और मेडि, मेडिकल स्टैंड के हिसाब से पोस्ट अलॉट किया जाती है।
अच्छा।
जैसे मेडि और इसमें मेडि ब्लड चेक करते हैं और यूरिन टेस्ट और अक्सरा चेस्ट का यही सब करते हैं।
जी। जी। हाँ। जी जी।
नॉर्मली होता है, अगर ठीक ठाक है तो हो जाता है मेडिकल में, कोई ज़्यादा परेशानी नहीं है।
जी। अगर सर मेडिकल में थोड़ी अगर अपन को दिक्कत आती है सर तो थोड़ा टाइम मिलता है कि नहीं?
हाँ, मिलता है टाइम, और दिक्कत दिक्कत आती है तो छः सात दिन बाद भी बुलाते हैं कोई।
कितने दिन का? अच्छा अच्छा अच्छा। अगर छः सात दिन बाद भी अगर वो परेशानी दूर नहीं होती तो बाहर?
नहीं, बाहर तो नहीं करते उसको, मेडिकल स्टैंडर्ड के हिसाब से पोस्ट अलॉट की जाती है।
अच्छा।
जैसे सी वन सी टू में चले जाते हैं, अगर सी वन सी टू में और कोई पोस्ट हुई तो उनको वो पोस्ट अलॉट कर देते हैं और मार्क्स अच्छे।
जी। हाँ। जी जी। और सर अब मैं जानना चाहूँगा सर, मैथ्स के लिए बेस्ट बुक कौन सी रहेगी बच्चों के लिए?
बेस्ट के मैथ के लिए अगर बेस्ट बुक तो मैंने तो आर एस अग्रवाल पढ़ी थी, वो भी सबसे अच्छी बुक है।
जी।
अगर उसका बेसिक से पढ़नी, उसके बाद भी और भी बुक आ रही किरण की है वो भी ठीक है, और Railway के के लिए और अलग से भी बुक आती हैं मैथ की, उनको भी पढ़ पढ़ सकते हो आप।
जी जी। जी।
और मैथ जिनका अच्छा है वो प्रैक्टिस सेट लगाएं तो अच्छा है, और वीक है तो और ये आर एस अग्रवाल पढ़ें।
हाँ। जी सर, अब मैं जानना चाहूँगा सर मॉक टेस्ट के बारे में आपकी क्या राय है?
मॉक टेस्ट बहुत ज़रूरी है। मॉक टेस्ट से क्या अपनी टाइमिंग अच्छी आ जाती है उससे, क्योंकि एक एक घंटा तीस मिनट रहता है, जितना मॉक टेस्ट लगाओगे उससे आपकी टाइमिंग सही रहेगा।
जी। अच्छा अच्छा। हाँ हाँ। जी जी। वैसे सर ऐसा भी रहता है सर, कई बार बच्चे पेपर देने जाते हैं तो समय कम पड़ जाता है, क्वेश्चन पूरे अटैम्प्ट भी नहीं हो पाते हैं।
समय करने के लिए मॉक टेस्ट जितने लगाओगे उतना समय कम होगा।
जी जी। अब सर मैं जानना चाहूँगा सर, जो आपका एग्ज़ाम हुआ था जो क्लियर सर आपके उसमें कितने मार्क्स आए थे?
मेरे मार्क्स एट्टी सिक्स मार्क थे और मेरी तैयारी भी अच्छी थी उस टाइम, अच्छे मार्क्स थे एट्टी सिक्स, ऐसे उसी हिसाब से पोस्ट मिली।
जी। जी जी। जी जी जी। जी सर, अब मैं थोड़ा इसके डीवी के बारे में जानना चाहूँगा सर, इसकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन क्या प्रोसेस होती है?
डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में कोई ज़्यादा प्रोसेस नहीं, जो आपके अपने सब डॉक्यूमेंट तैयार रखें और वहाँ कर देते हैं, नेट पे स्कैन कराते हैं, उसके बाद सब डॉक्यूमेंट लेके चले जाएं तो आराम से होते, कोई परेशानी नहीं होती डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में।
जी। हाँ। जी। जी जी। सर अब ये जानना चाहूँगा सर, इस बार जो Group D का एग्ज़ाम हुआ सर, तो चर्चा ये थी कि कट ऑफ बहुत कम जाएगा, लगभग पचास से पैंतालीस जाएगा, पर सारी वो सर अफवाहें धरी की धरी रह गई, इस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
कट ऑफ तो फिर भी ठीक गया पहले से, पिछली बार तो सेवेंटी से सेवेंटी फाइव के लगभग गया था जनरल ओबीसी सभी डिवीजन की, इस बार से सिक्सटी सिक्सटी फाइव से लगभग रहा है, तो ठीक ही गया कट ऑफ।
जी।
ज़्यादा इतना तो जाएगा ही, कॉम्पिटिशन है कट ऑफ।
नहीं नहीं सर, सभी जितने चैनल थे यूट्यूबर सभी बता रहे हैं कि पैंतालीस जाएगा, चालीस जाएगा।
और इतना कम कट ऑफ नहीं जाता, इतना कम कट ऑफ जाएगा तो बहुत सारे लड़के सेलेक्ट हो जाएंगे, इतनी वैकेंसी नहीं रहती।
जी जी सर, जो अब दो हज़ार तेईस में वैकेंसी आएंगी सर, उसमें लगभग कितना कट ऑफ जा सकता है?
दो हज़ार तेईस में वैकेंसी जाएंगे, उसमें कट ऑफ है पेपर के ऊपर है, जैसे पेपर थोड़ा टफ आया तो कट ऑफ कम रहेगा, अभी साठ के लगभग, पेपर नॉर्मल सरल आया तो थोड़ा सेवेंटी के लगभग, सेवेंटी सेवेंटी फाइव, इससे ज़्यादा नहीं रहेगा।
जी जी। अब सर अब मैं यही जानना चाहूँगा सर, सभी मेरे दर्शक जानना चाहेंगे सर, जो आपका Group D में सिलेक्शन हुआ सर, उसमें मतलब सैलरी कितनी मिलती है?
सैलरी बेसिक तो ज़्यादा नहीं, लेकिन सब मिलम सब कुल मिला के डीए वगैरह मिला के तीस के लगभग पहुंच जाती।
तीस के लगभग। और सर बहुत से ये भी जानना सर, आपको वहाँ रहने के लिए क्वार्टर मिलता है?
हाँ, क्वार्टर अलर्ट करते हैं, और क्वार्टर अगर नहीं मिलता हो तो उसका एच आर ही मिलता है।
जी जी सर मतलब और सर आप अपन को क्या क्या फैसिलिटी मिलती है?
फैसिलिटी यही है, इसमें पास रहते हैं, पी टी ओ पास, उससे आप फ्री यात्रा कर सकते हैं, फैसिलिटी है और क्वार्टर मिलता है और यही फैसिलिटी है सब।
जी जी। जी जी। जी। और सर अगर अपन को इमरजेंसी में छुट्टी मिल जाती है?
हाँ, छुट्टी रहती है, स्टाफ के ऊपर स्टाफ ज़्यादा तो छुट्टी दे देते हैं, और वैसे साठ छुट्टी रहती है कुल साल में, और एक छः दिन वर्क करना रहता है और एक दिन छुट्टी रहती है हफ्ता में, कौन से भी दिन।
जी। जी जी जी। जी जी। और सर अब मैं जानना चाहूँगा सर अब आपकी आगे की क्या रणनीति है, आगे आप और कुछ भी तैयारी कर रहे हैं?
हाँ, आगे उसमें वैकेंसी निकलती हैं, जीडीसी की निकलती हैं, एलडीसी की निकलती हैं, डिपार्टमेंटली मौका तमाम मिलते हैं, station master, goods guard, TT, इनकी भर्तियाँ निकलती रहती हैं डिपार्टमेंटली।
जी। जी। जी।
अगर आपकी पढ़ाई ठीक है तो उसमें हो जाता है पाँच साल में चार।
जी जी। मतलब सर आप, आप आपका अगला क्या टारगेट है सर, आपको कौन सी मतलब चाहिए?
हाँ, हमारा ऑपरेटिंग है, उस हिसाब से हमें स्टेशन मास्टर के लिए कोटा रहता है, रैंकर हम स्टेशन मास्टर की तैयारी कर रहे हैं आगे के लिए।
जी जी जी। मतलब सर आप उसकी तैयारी अभी से कर रहे हैं?
हाँ, स्टेशन मास्टर की।
जी जी। आप सर ये जानना चाहूँगा सर जो आगे कैंडिडेट तैयारी कर रहे हैं आप उन्हें क्या टिप्स देना चाहेंगे?
उनके आगे करना जो तैयारी कर रहे हैं उनके लिए टिप्स है, वो सभी से अपने मैथ रीजनिंग पे अच्छी कमांड बना और साइंस पे भी Group D के लिए, और और भी तमाम भर्ती ये सभी के लिए रहता है।
हाँ। जी।
मैथ रीजनिंग साइंस इसमें और अच्छी कमांड रहेगी तो आराम से एग्जाम को क्वालिफाई कर सकते हैं।
जी। जी जी सर अब ऐसा कोई आप यूट्यूब पर चैनल बता सकते हैं जिससे अगर कोई बंदा शुरुआत से तैयारी करना चाहे तो वो उस यूट्यूब चैनल के माध्यम से कर सके?
यूट्यूब पे बहुत सारे चैनल हैं, कौन से भी चैनल से आप इस तैयारी कर सकते हो।
जी। जी जी सर मतलब सर आपने किस चैनल से पढ़ा था?
हमने तो उस समय ऑफलाइन ही पढ़ा था, तो ये नहीं बता सकते कि कौन सा चैनल ठीक है।
जी जी जी। मतलब फिर भी सर ऑफलाइन सर आपने कितने दिन लगभग तैयारी की थी जो आपका बेस सब स्ट्रांग हो गया?
हमने ऑफलाइन एमपी पुलिस एसएससी जीडी के लिए तैयारी की थी और इसलिए कम से कम आठ महीना कोचिंग की थी उसमें, और ये बीच में एग्ज़ाम आ गया Group D का, तो इसमें ज्वाइनिंग मिल गई और एसएससी जीडी भी क्वालिफाई कर किया था उस समय।
जी। जी जी। जी। जी जी। तो sir S S C G D में सर क्या दिक्कत रह गई?
इसमें ज्वाइन हो गए पर उसके पे इसकी ट्रेनिंग के समय फिजिकल देने नहीं जा पाए उसमें, इस वजह से वो नहीं किया जो है।
जी जी सर इससे पहले सर आपने और कौन कौन सी वैकेंसी निकाली?
हमने एमपी पुलिस का निकाला था, उसमें फाइनल मैटर में रह गए। एसएससी जीडी निकाला था, आरपीएफ में भी लग रहा था कि चांस है, वो आरपी फिजिकल के लिए आरपीएफ की तैयारी की थी तो आराम से ये फिजिकल हो गया और दो बार एसएससी जीडी क्वालिफाई किया है और इस इस बार भी एमपी पुलिस किया था, इसमें भी फिजिकल देने नहीं गए, फिजिकल की तैयारी नहीं थी इतनी और इस वजह से इसमें ज्वाइनिंग मिल गई।
हाँ। हाँ। जी। जी। हाँ। जी जी।
अब इसी में सोच रहे हैं कोई डिपार्टमेंटली पोस्ट अच्छी मिल जाए।
जी जी। और सर अब मैं जानना चाहूँगा सर आपको मतलब आगे का क्या सपना और कुछ इसके अलावा आप और कुछ करना चाहेंगे?
इसके अलावा तो मैं इसी में आगे बढ़ना चाहता हूँ, अपने Railway में ही अच्छी पोस्ट पे जाना चाहता हूँ।
अच्छा Railway के अंदर मतलब जी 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 सर। सर अब मैं जानना चाहूँगा सर Group D में और कौन कौन सी पोस्ट हैं?
हाँ, Group D में बहुत सारी पोस्ट हैं। सबसे अच्छी पोस्ट तो हम मानते हैं टेलीकॉम सिग्नल की, अगर अच्छे मार्क्स तो टेलीकॉम सिग्नल सबसे अच्छी पोस्ट। उसके बाद जो मेरी पोस्ट ऑपरेटिंग, वो भी बहुत अच्छी पोस्ट है।
जी।
और इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में ट्रैक मेंटर उनकी ज़्यादा वैकेंसी रहती है वही मिलती है, उसमें थोड़ा हार्ड वर्किंग रहता है।
जी।
और स्टोर की, इलेक्ट्रिक इंजन, तमाम बहुत सारी पोस्ट रहती हैं।
जी।
ये जो अच्छी पोस्ट है वो मैंने आपको बता दी।
जी जी। जी अगर सर किसी को अगर वो टेलीफोनिक वाली पोस्ट चाहिए तो सर उसको मिनिमम कितने नंबर लाने होंगे?
उसको अगर टेलीकॉम वाले अच्छे सबसे ज़्यादा नंबर वालों को टेलीकॉम और Pointsman की पोस्ट देते हैं, और फिर मेडिकल मेडिकल स्टैंडर्ड के ऊपर भी रहता है। अगर मेडिकल स्टैंडर्ड लो है तो उसको टेलीकॉम और सिग्नल की पोस्ट दे देते हैं।
जी जी जी। अब सर मैं ये जानना चाहूँगा मतलब सर कौन सी पोस्ट के लिए कौन सा मेडिकल स्टैंडर्ड रहता है?
इसमें मेडिकल स्टैंडर्ड जैसे कि ट्रैकमैन के लिए सबसे अच्छा मेडिकल होना चाहिए, और जैसे कि medical A one, A two, B one, B two, C one, C two इतने स्टैंडर्ड रहते हैं।
जी।
उसके बाद अगर Pointsman के लिए भी B A two, B one होना चाहिए, और सिग्नल टेलीकॉम के लिए बी टू ये, और फिर आप हॉस्पिटल की असिस्टेंट की पोस्ट रहती है उसमें सी वन सी टू चल जाता है।
जी।
ये मेडिकल स्टैंडर्ड रहते हैं इतने सारे।
जी जी। जी साहब और ये जानना चाहूँगा सर Railway के अंदर सर और कौन कौन सी पोस्ट होती हैं?
Railway के अंदर ए एल पी टेक्नीशियन की पोस्ट जो अभी आने वाली हैं, और एन टी पी सी के थ्रू अभी भर्ती पिछली निकली थी, उसमें भी तमाम सारी पोस्ट थी, जैसे station master, goods guard, T T senior clerk, commerce department में तमाम सारी पोस्ट रहती हैं, और जूनियर इंजीनियरिंग की भी पोस्ट रहती अच्छी है, उसमें इतनी सारी पोस्ट रहती हैं Railway.
जी। जी। हाँ। जी। जी। जी जी सर अभी सर आपको क्या उम्मीद है सर मतलब इस वर्ष Railway कौन कौन सी वैकेंसी अपन को दे सकता है?
ये ए एल पी टेक्नीशियन की वैकेंसी इस बार आ सकती है।
और और कोई आ सकती है?
Railway तो इसके बाद ये Group D की हो जाएगी, उसके बाद ये भी Group D भी आ सकती है।
अच्छा जी सर एनटीपीसी के सर चांस हैं इस बार आने के?
एन टी पी सी वाली भर्ती क्लियर हो उसको एन टी पी सी की भी आ सकती है।
जी जी और जी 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 आरपीएफ की?
वैकेंसी तमाम सारी खाली है Railway में। आर पी एफ की भी आ सकता है।
जी जी सर। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको इंटरव्यू पसंद आया होगा। हमने जो सचिन सर से बात की और आपने बहुत चीज़ें यहाँ से सीखी भी होंगी कि अभी जो Group D का फिजिकल होने वाला है उसको कैसे निकाला जाए, कैसे रनिंग की जाए, कैसे जो वेट उठाना है पैंतीस किलो का वो उठाया जाए, मतलब और कौन कौन सी पोस्ट होती हैं सर। और जो सर ने बताया कि आपके जितने अच्छे मार्क्स होंगे तो आपको उतनी अच्छी पोस्ट मिलेगी। तो चलिए एक बार अपन सचिन सर का फिर से स्वागत करते हैं। सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने अपना कीमती समय हमें दिया और आपने जो जो चीज़ें की हमारे स्टूडेंट को बताई जो उनको आगे भविष्य में काम में आएंगी। तो सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद और आपको हमारी टीम की तरफ से शुभकामनाएं।